Hello friends, welcome to my study free channel. दोस्तों, आज मैं Body Posture यानी शरीर के आसन के बारे में बता रही हूँ। दोस्तों, जैसा कि मेरे चैनल पे TGTPGT LT जो भी एग्जाम्स हैं physical education competitive exams related, उसके सिलेबस के अकॉर्डिंग सभी टॉपिक स्टेप बाय स्टेप मिलेंगे जो आपके प्रिपरेशन के लिए वेरी हेल्पफुल होंगे। आप वीडियो देखने के बाद ही विश्वास करेंगे, इसलिए आप वीडियो जा कर के देख सकते हैं और आपको तभी पता लगेगा कि आपके लिए कितना इफेक्टिव सभी वीडियोज हैं। तो दोस्तों, जैसा कि हमारा शारीरिक आसन यानी जो Body Posture है कि हमको कैसे बैठते समय हमारा पोस्चर कैसा होना चाहिए, उठते समय, चलते समय, दौड़ते समय, सोते समय, लिखते समय, पढ़ते समय, बैठ बेंच पे बैठते समय, ये सब हमारा कैसा होना चाहिए। यानी कि शारीरिक आसन से तात्पर्य शरीर की सही स्थिति से है कि हमारा शरीर की सही स्थिति कैसा होना चाहिए, जिसके कारण एक व्यक्ति अपना कार्य या अभ्यास आसानी से व सुंदरतापूर्वक कर सकता है। सही शारीरिक आसन द्वारा एक व्यक्ति सही प्रकार से सो सकता है, बैठ सकता है, चल सकता है, उठ सकता है, दौड़ सकता है आदि अन्य कई कार्य आसानी से कर सकता है। तो ये सब क्रिया करने के लिए हमारे Body Posture जो शरीर का आसन है वो अच्छा होना चाहिए। तो आसन में शरीर के सभी अंग एक दूसरे का तत्पर होकर सहयोग देते हैं। दोस्तों, गलत आसन के कारण क्या होते हैं? कभी-कभी जैसे कि बहुत सारे PostureDeformities होते हैं जिसको मैं नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगी। जैसे हमारा काइफोसिस हो गया, जैसे कुबड़ा कहते हैं, पीठ पीछे निकल जाता है। लॉर्डोसिस हो गया, जिसमें हमारा आ, कमर में यानी लंबर रीजन में कर्व हो जाता है। एंड जो ये सब क्रियाएं, ये सब विकृतियां उत्पन्न हो जाती हैं सही आसन न होने से। तो क्यों होती हैं ये सब विकृतियां? दोस्तों, जैसे कि गलत आसन के क्या कारण हैं? जैसे कि दोस्तों, हमारी जो मांसपेशियां होती हैं वो हड्डियों से जुड़कर, जो हमारी स्केलेटल मसल्स होती हैं वही हमारी हड्डियों से टेंडन के द्वारा जुड़कर हमें गति प्रदान करती हैं। हमें चलने, उठने, बैठने, सोने, खाने, पीने, हर एक एक्टिविटी करने के लिए वो हमें सहयोग करती हैं। तो जैसा कि आप कई बार ये क्वेश्चन ही पूछा जाता है कि स्केलेटल मसल्स हमारी हड्डियों से किसके द्वारा जुड़ी रहती हैं, तो टेंडन के द्वारा। टेंडन आप कई बार सुने होंगे कि हमारे जो हड्डियां हैं, एक हड्डी से दूसरे हड्डी ज्वाइंट्स पर किससे जुड़ी होती हैं, तो लिगामेंट्स के द्वारा। और हमारे जोड़ों के पर जो गद्दा बनाता है, गद्दे टाइप का, वो किसका बना होता है, तो उपास्थि का, जिसे कार्टिलेज कहते हैं, वो हड्डियों से थोड़ा ज़्यादा लचीला होता है। तो Physical education की प्रिपरेशन करने वालों को ये सब तो नॉर्मली बात है, पता होना चाहिए। तो यही मांसपेशियां जो है हमारे हड्डियों से जुड़कर टेंडन के द्वारा हमारे शरीर के Body Posture को बनाए रखती हैं और हमारे शरीर को गति प्रदान करती हैं। इसलिए गति विज्ञान को एक और नाम दिया जाता है, पेशीय विज्ञान, किनसियोलॉजी इंग्लिश में बोलते हैं, एंड उसको गति विज्ञान एंड पेशीय विज्ञान भी बोला जाता है। क्यों? क्योंकि पेशियां हड्डियों से जुड़कर हमें गति करने में मदद करती हैं और हमारे शरीर के आकार आकृति का निर्माण करती हैं। दोस्तों, जैसा कि हमारे गलत आसन का कारण क्या है, मैं इस पॉइंट पर आपको बता रही थी, उसको बताते बताते मैं थोड़ा डिटेल में चली गई। तो दोस्तों, गलत आसन के क्या कारण हैं? जैसे हमारा हड्डी टेढ़ा मेढ़ा हो जाना, मांसपेशियों का, अक्सर मांसपेशियों की विकृति के कारण ही हड्डियां इधर से उधर टेढ़ा मेढ़ा हो जाती हैं। हमारे गलत उठने बैठने, सोने खाने या कुछ गलत एक्टिविटी के कारण। तो चलिए जानते हैं गलत आसन के कारण क्या है। दोस्तों, मांसपेशियों के छोटे होने, लंबे होने और कमजोर होने के कारण विकृति होने की संभावना बनी रहती है। यह स्थिति हमारे कार्य की प्रकृति, यानी कि किस प्रकार का हम कार्य कर रहे हैं, कितना हम किस अंग पर जोर डाल रहे हैं, कम या ज़्यादा, उस पर निर्भर करता है। एंड जैव यांत्रिकी कारक जैसे बल, किसी कार्यों की पुनरावृत्ति के अलावा मनोवैज्ञानिक यानी साइकोलॉजिकल इफेक्ट भी इसके लिए जिम्मेदार हैं, जैसे कार्य का तनाव, तनाव के कारण नींद न आना, ये सब भी हमारी बैड Body Posture के कारण हैं। तो कुछ बैड Body Posture यानी गलत आसन के कारणों के बारे में हम जान लेते हैं। दोस्तों, जैसे कि कार्य की प्रकृति के कारण, यानी हमारे कार्य का प्रकृति कैसा है, उस कार्य को करते समय हम कैसे बैठे हैं, किस पोजीशन में हैं, किस प्रकार का कार्य कर रहे हैं। एंड दूसरा है कुपोषण के कारण। दोस्तों, यदि मेरा खान पान, यदि आपका खान पान सही नहीं है, कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, वसा, मिनरल्स एंड विटामिन्स की मात्रा आपके लिए कितनी आवश्यकता है, वो संतुलित मात्रा में यदि आपको नहीं मिल रहा है तो आप कुपोषण के शिकार हो जाएंगे। जैसा कि दोस्तों ये कहा जाता है कि संतुलित आहार यानी बैलेंस डाइट की परिभाषा बताओ, क्या है बैलेंस डाइट की परिभाषा? तो हमारे जो छह मुख्य पोषक तत्व हैं जैसे कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, वसा, मिनरल्स, वाटर एंड विटामिन। इनकी संतुलित मात्रा हमारे खान पान में होना ही एक बैलेंस डाइट है, संतुलित आहार है। इसकी जब कमी हो जाती है तो इंसान कुपोषण का शिकार हो जाता है, उसकी हड्डियां कमजोर हो जाती है, मांसपेशियां कमजोर हो जाती हैं और Body Posture गलत होने लगता है। तीसरा है गलत आदतों के कारण। आदत आपकी गलत हैबिट किसी चीज़ का बना लिए तो हमारा शरीर भी उसी आदतों में ढलता जाता है, ढलता जाता है। अभ्यास की कमी के कारण आप एक्सरसाइज नहीं कर रहे हैं, चुपचाप बैठे हुए हैं, कोई कार्य नहीं कर रहे हैं, आप आलस्य की तरह बैठे हैं, अपने अंगों का उपयोग नहीं कर रहे हैं, तो वो क्या होगा? ये शरीर का अंगों का जितना ही उपयोग करेंगे वो उतना ही अच्छा होता है, उतना ही हष्ट पुष्ट बनता है, मजबूत बनता है। आप जितना ही उसका उपयोग नहीं करेंगे तो वो खराब हो जाता है। जैसे आप ज्ञान का उपयोग नहीं करेंगे तो वो ज्ञान धीरे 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 भूलता जाता है और लास्ट में शून्य हो जाता है। उसी प्रकार हमारी बॉडी का भी जितना उपयोग करेंगे उतना ही अच्छा है। आप अपने दिमाग का जितना उपयोग करेंगे उतना ही आपका दिमाग बढ़ेगा, जितना उपयोग नहीं करेंगे उतना ही कम होगा। उसी प्रकार अभ्यास आपकी लाइफ का एक पार्ट होना चाहिए। जैसे खाना खाना आवश्यक है, उसी तरह अभ्यास भी जरूरी होना चाहिए। नेक्स्ट है अशुद्ध वायु के कारण। दोस्तों आपको पता ही है कि शुद्ध वायु हमारे लिए कितना आवश्यकता है। जितना खाना खाना नहीं आवश्यकता है उतना ज़्यादा हमको शुद्ध वायु की आवश्यकता होती है। यदि आप बंद कमरे में रहेंगे तो आपको उबन सी महसूस होने लगेगी। आपके दरवाजे में खिड़कियां नहीं होंगी तो आपको उबन सी महसूस होने लगेगी। आपके अगल बगल का वातावरण सही नहीं है, गंदा वातावरण है, अशुद्ध वायु आपके पास आ रही है तो आपको हजारों प्रकार की बीमारियां आपके ऊपर प्रभावित होने लगेंगी। तो शुद्ध वायु, अशुद्ध प्रकाश का होना बहुत आवश्यक है। नेक्स्ट है सूर्य के प्रकाश की कमी के कारण। दोस्तों आजकल के लाइफ स्टाइल में लोग सूर्य के प्रकाश की लोगों में कमी होती जा रही है, विटामिन डी की कमी होती जा रही है। विटामिन डी लेना आपके लिए वेरी इंपॉर्टेंट है। ज़्यादा नहीं तो भी सुबह के टाइम आपको या शाम के टाइम, दोनों टाइम आपको सूर्य का प्रकाश जरूर लेना चाहिए। एक से दो घंटा, ज़्यादा से ज़्यादा दस, बीस या तीस मिनट आपको ज़रूर इसका हर रोज़ लेना चाहिए। नेक्स्ट है आराम की कमी के कारण। दोस्तों अगर आप ओवरलोड हो गए, किसी कार्य को जितना करना चाहिए, जितना आपके अंदर कैपेसिटी नहीं है उससे ज़्यादा आप किसी कार्य को कर रहे हैं और अपनी बॉडी को प्रॉपर रेस्ट नहीं दे रहे हैं, उसके कारण भी आपका Body Posture गलत हो सकता है। नींद की कमी के कारण।
नींद की कमी बहुत बड़ा कारण है। जैसे दोस्तों आप रोज का शेड्यूल बनाए हैं, किसी स्ट्रेस के कारण आप एक दिन नहीं सो पाए और दूसरे दिन के सभी कामों को भी डिस्टर्ब करता है, प्लस आपकी दिनचर्या को भी गलत कर देता है। इसलिए प्रॉपर प्लानिंग प्लानिंग के साथ, एक प्रॉपर टाइम के साथ जितना आप रोज सोते हैं उतना सोना वेरी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है सही प्रकार के कपड़े व जूते न पहनने के कारण। दोस्तों जैसा कि आपका बॉडी जितना फ्रीली होगा उतना ही अच्छा होगा, न तो बहुत ढीला पहनना चाहिए और न तो बहुत टाइट पहनना चाहिए, संतुलित रूप से पहनना चाहिए। जूते इतना टाइट ना पहनिए कि आपकी उंगली मुड़ जाए, आपकी Body Posture खराब हो जाए। नेक्स्ट है अत्यधिक थकान के कारण। दोस्तों एक थकान का लेवल होता है, अगर उस थकान का लेवल उस पॉइंट से ज़्यादा हो जाए तो अत्यधिक थकान हो जाएगा। इसलिए एक मिनिमम थकान के बाद आपको कार्य में रेस्ट ले लेना चाहिए। कुछ देर रेस्ट के बाद पुनः कार्य को शुरुआत कीजिए, लेकिन अत्यधिक थकान के में कार्य मत कीजिए, क्योंकि हर एक चीज़ का एक लिमिट होता है। लिमिट के बाहर जाएंगे तो आपको दिक्कत होगी। नेक्स्ट है ग्यारहवां है अत्यधिक भार उठाने के कारण। दोस्तों यदि आप में ताकत है दस किलो भार उठाने की, आप बीस किलो उठा लेंगे तो क्या होगा, क्या होगा? जैसे कि रबड़ आप कोई खींचते हैं, आवश्यकता से अधिक खींच देंगे तो उसके आकार आकृति में परिवर्तन हो जाता है। उसी तरह हमारे मांसपेशियां भी अगर ज़्यादा भार उठाएंगे तो क्या किया, खींच जाएगा या विकृति उत्पन्न हो जाएगा। इसलिए हर चीज़ को मेंटेन करके रखना बहुत आवश्यक है। नेक्स्ट है लंबी बीमारी या चोट के कारण। आपको कोई बहुत लंबी बीमारी हो गई या भयंकर चोट लग गया, उसके कारण भी हमारी Body Posture जो है वो खराब हो जाता है। तो ये था दोस्तों कि आसन क्या है, यानी Body Posture क्या है, और इसको खराब होने के क्या-क्या कारण होते हैं। तो दोस्तों ये आज इस वीडियो में बस इतना ही बताऊंगी। और कौन-कौन सी हमारी पोस्चर डिफॉर्मिटीज होती हैं, यानी कि शारीरिक विकृतियां क्या-क्या होती हैं और उसके दोष क्या हैं, उसके दोष तो आप जानेंगे विकृतियां क्यों उत्पन्न होती हैं, तो पार्टिकुलर स्पेसिफिक विकृतियों के बारे में एंड उसके निवारक, उनके दोष के बारे में और उसके निवारक के लिए कौन-कौन से एक्सरसाइज करना चाहिए, इसके बारे में मैं डिटेल में नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगी दोस्तों। तो दोस्तों ये वीडियो एक बेसिक वीडियो था, क्योंकि शारीरिक विकृतियों का डायरेक्ट मैं वर्णन करती तो बिना बेसिक जाने दोस्तों नेक्स्ट स्टेप पे नहीं जाना चाहिए। आप प्रथम सीढ़ी चढ़े बगैर दूसरे सीढ़ी पर अगर पैर रखेंगे तो आप गिर जाएंगे। इसलिए स्टेप बाय स्टेप कार्य करना ही अच्छा होता है। किसी सफलता का कोई शॉर्टकट नहीं होता है, आपको सभी स्टेप को फॉलो करके ही आगे बढ़ना पड़ेगा। उसके लिए आपको फास्ट जरूर कर सकते हैं कि मैं अपना कितना स्पीड बढ़ा सकता हूँ, उसके अनुसार आप कार्य जल्दी से संपन्न कर सकते हैं, लेकिन आप किसी स्टेप को छोड़ नहीं सकते हैं। अगर छोड़ेंगे तो दुनिया आज इतनी आगे बढ़ गई है कि आप यदि दो घंटा पढ़ रहे हैं, कोई दस घंटा पढ़ रहा है, तो बताइए कौन एग्जाम क्रैक करेगा दस घंटा पढ़ने वाला। अगर कोई तैयारी कर चुका है आपसे ज़्यादा तो आपको उससे ज़्यादा पढ़ना पड़ेगा, तभी आपको सफलता मिलेगी। तो दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में पोस्चर डिफॉर्मिटीज क्या हैं, हमारी सारी विकृतियाँ क्या हैं, जैसे कि kyphosis, lordosis, scoliosis, flat foot, rigid spine, bow leg, knock knee, इन सब के बारे में मैं बताऊंगी। तो दोस्तों I hope कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। एंड दोस्तों वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों तक शेयर किया कीजिए, जिससे मुझे एक मोटिवेशन मिले, जिससे जो भी मैं पार्ट छूटा हुआ है सिलेबस का उसको मैं पूरा करूं, मुझे एक मोटिवेशन मिले तभी तो मैं पूरा करूंगी। मुझे भी तो कुछ प्रभाव होना चाहिए कि मैं वीडियो बना रही हूँ तो उसका कुछ लाभ मुझे मिल रहा है, लोग देख रहे हैं। तो दोस्तों I hope कि वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा दोस्तों, जो भी मुझमें कमियां होंगी उसे भी बताइएगा, क्योंकि एक दूसरे के कमी बताने से ही कोई एक दूसरे अपने में सुधार करता है और एक दूसरे के सहयोग से ही आगे बढ़ा जा सकता है।
तो दोस्तों यदि आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए, जिससे जो भी मैं नया वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचता रहे। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।